Target with Alok online institute का वीकली Magzine, उसका दूसरा संस्करण आपके सामने है। आप कवर पेज देख रहे हैं, ये इसका कवर पेज। नीचे पीडीएफ में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जाइए, डिस्क्रिप्शन में इसका पीडीएफ पड़ा हुआ है। दूसरे सप्ताह का अंक आप इसे डाउनलोड करिए। ये अप्रैल का द्वितीय अंक है, यानी अप्रैल में चार अंक आएंगे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। ये अप्रैल का दूसरा अंक है। ठीक एक सप्ताह पहले हमने अप्रैल का पहला अंक दिया था, सॉरी मार्च का दूसरा अंक दिया था। ये अप्रैल का पहला अंक है। हम इसे थोड़ा सा परिचय करा दें। साप्ताहिक समसामयिकी है, सेवन डेज Current Affairs, अप्रैल का दूसरा अंक है। हम प्रत्येक सप्ताह एक विषय की सीरीज चलाएंगे। जैसे पहले अंक में आपने भारतीय राज्य व्यवस्था का पहला अंक प्राप्त किया था, इसमें आप भारतीय राज्य व्यवस्था का दूसरा अंक प्राप्त करेंगे जो कि Magzine के अंतिम हिस्सों में रहेगा। इस तरह से भारतीय राज्य व्यवस्था का तीसरा अंक, चौथा अंक, पांचवा अंक प्रत्येक सप्ताह हम आपको देते जाएंगे। ये हमारी विशेषज्ञ की टीम द्वारा तैयार किया गया है। किसी भी परीक्षा के लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण है, किताबी ज्ञान से हटकर है, बहुत इस पर काम किया जा रहा है। वीकली Current Affairs के लिहाज से ऑल ओवर इंडिया किसी भी Magzine से हमारा Magzine बेहतर है। आप पढ़ेंगे तो पाएंगे। सिर्फ एक बार आप कंपेयर करके देख लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करिए दूसरे संस्करण को। ये एक सप्ताह की खबरें हैं, इससे पढ़ाई में आपकी रुचि भी बढ़ेगी। आप करके तो देखिए सही। मेरा दावा है कि अगर एक महीने तक, यानी एक महीने में चार Magzine अगर आपने डाउनलोड किए हमारे, तो आप दूसरी कोई भी Magzine पढ़ना छोड़ देंगे। बहुत ही लाभदायक है, बहुत ही बढ़िया है और बहुत ही प्रेरणादायक है। हम इसमें लगातार सुधार करने के लिए प्रयत्नशील हैं, काफी वर्क हो रहा है इस पे। ये देखिए इसका कवर पेज है, अखबारों के नाम दिए गए हैं जहां जहां से हम एडिटोरियल उठाते हैं, कौन कौन से इसमें एडिटोरियल्स हैं। वीकली सेवन डेज इंक्लूसिव, एक दिवसीय परीक्षा के लिए दो सौ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का संग्रह भी होता है और इसमें ज्ञान मंजूषा भी है जिसमें महत्वपूर्ण विषयों के फैक्ट्स आपको दिए जाते हैं ज्ञान मंजूषा के तहत। सब कुछ है। इस अंक में क्या है, सात दिवसीय Current Affairs, यहां से यहां तक। सात दिवसीय Current Affairs के बाद सात महत्वपूर्ण आलेख, भारतीय राज्य व्यवस्था का दूसरा अंक, ज्ञान मंजूषा, सात वैकल्पिक प्रश्न प्रारंभिक परीक्षा के लिए, सात महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर मुख्य परीक्षा के लिए, एक दिवसीय परीक्षा के लिए दो सौ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का संग्रह, सब कुछ है इसमें। हाँ, अब यहां से स्टार्ट हो जाता है। ये है, ध्यान से देखिए, पहला दिन का खबर। पहला दिन अप्रैल के दूसरे अंक में पहला दिन, अंडमान निकोबार द्वीप के लिए द्वीप संरक्षण क्षेत्र दो हज़ार उन्नीस की अधिसूचना जारी हुई। व्हाट्सएप ने फर्जी खबरों से निपटने के लिए पेश किया check point tip line. Dena bank और विजया बैंक के विलय के बाद बैंक ऑफ बड़ौदा तीसरा सबसे बड़ा बैंक बना।
असम के बोंगईगांव जिला प्रशासन ने पहली बार के मतदाताओं के लिए मोबाइल ऐप लॉन्च किया। ऑस्ट्रेलिया ने हिंद महासागर में सात राष्ट्र सैन्य अभ्यास शुरू किया। भारत का रक्षा उपग्रह इमीसैट इसरो द्वारा सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। कावेरी नदी के पानी में पाया जाने वाला कुबड़ समर्थित महासीर को गंभीर रूप से लुप्तप्राय स्थिति के साथ I U C N red list में जोड़ा गया। तीन लियन जीरो वन चीनी उपग्रह लॉन्च किया गया। राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने चिली में शिष्टमंडल स्तर की वार्ता का नेतृत्व किया और चिली विश्वविद्यालय में भारत चिली व्यापार मंच के साथ साथ छात्रों को भी संबोधित किया। इसी तरह से आप देख रहे हैं तीसरे ही दिन की खबर, यह है तीसरे दिन की खबर। उसके बाद तीसरे दिन की खबर को विधिवत पढ़ने के बाद आप चले जाएंगे चौथे दिन की खबर में, है ना। अमेरिका ने हाल ही में भारत को एम एच सिक्सटी हेलीकॉप्टर बेचे जाने के लिए मंजूरी दी। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच ऑक्सिन डैक्स नामक संयुक्त नौसैनिक अभ्यास के तीसरे संस्करण का आरंभ। मैं ये खबरें पढ़ाकर सुनाना मेरा इरादा नहीं है, मैं बताना चाहता हूं कि प्रत्येक एक सप्ताह की खबरें आपके सामने जो प्रस्तुत होंगी वो इतना जबरदस्त निचोड़ होंगी कि आप कोई भी मैगजीन दूसरा मार्केट से लेना भूल जाएंगे। ये ऑनलाइन मैगजीन अभी हम लॉन्च कर रहे हैं, इसकी सफलता के बाद ठीक ढाई तीन महीने बाद हम इसे मार्केट में लाएंगे। सभी महत्वपूर्ण शहरों में ऑल ओवर इंडिया इसे लॉन्च किया जाएगा बहुत ही उत्साह के साथ, और आप पाएंगे कि मैगजीन के संदर्भ में आपका जो अनुभव है वो पूरी तरह से हम इसे बदल कर रख देंगे। हम कृत संकल्प हैं। तीसरे दिन की खबर, इसके बाद ये सारी है तीसरे दिन की खबर जिसे आप देख पा रहे हैं। इसके बाद है ये देखिए, अभी एक सप्ताह की खबरें चल रही हैं। चित्र के साथ महत्वपूर्ण हेडिंग को जिस तरह से दर्शाया गया है वो पढ़ाई में आपकी रुचि को बरकरार करने में बहुत ही मददगार बनेगी। आइए खबरों के बाद हम एडिटोरियल तक चलते हैं कि आगे इसमें कुछ क्या कुछ है। ये सारा कुछ सात दिन की खबरों के अंतर्गत है, फोटो के साथ, है ना। ये सारा कुछ, जैसे लोरी लाइटफुट शिकागो की पहली अश्वेत महिला मेयर चुनी गई। टॉप दस उम्मीदवारों की सूची, सातवां दिन आप यहां पे देख सकते हैं। चर्चित व्यक्तित्व भी दिया गया है। कनिष्क कटारिया सिविल सेवा परीक्षा के टॉपर, है ना। टॉप टेन की सूची दी गई है जिन लोगों ने टॉप किया है। मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति मोहम्मद नशीद ने प्रचंड जीत के साथ फिर से मालदीव में वापसी की है। ये सभी महत्वपूर्ण खबरें आप जब पढ़ेंगे आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। मैं आपसे, ये बिल्कुल कॉमर्शियल चीज नहीं है, ये आपकी मदद के लिए, हेल्प के लिए लाया गया है। आप इसे डाउनलोड करेंगे तो मेरा प्लान है कि धीरे धीरे महत्वपूर्ण सभी परीक्षाओं के लिए गाइडलाइन मेरे हाथ से लिखा हुआ आपको जाएगा, चाहे सिविल सर्विसेज परीक्षा हो, चाहे वनडे वनडे परीक्षा का गाइडलाइन में रवि सर के मार्गदर्शन सॉरी रवि सर की मदद से एडिटोरियल के रूप में आपके पास जाएगा, ताकि महत्वपूर्ण वनडे परीक्षाओं के बारे में भी तैयारी कैसे करें आप इस बारे में जान सकें, किताबों के नाम जान सकें। तो हर चीज इसमें जाएगी धीरे धीरे। अच्छा देखिए उसके बाद क्या है, सात महत्वपूर्ण सात महत्वपूर्ण एडिटोरियल इसके बाद है इसमें, है ना। ये महत्वपूर्ण एक पहला एडिटोरियल मैंने खुद लिखा है, अंतरिक्ष में भारत की बढ़ती धमक। भारत ने हाल ही में अपने ही एक अंतरिक्ष को मार गिराया, ये साबित करने के लिए कि अंतरिक्ष में भी भारत युद्ध लड़ सकने में सक्षम है। तो अंतरिक्ष में भारत की बढ़ती धमक, ये एडिटोरियल मेरे द्वारा लिखा गया है। इसके अलावा अन्य एडिटोरियल TARGET with Alok team और अन्य सहायक समाचार पत्रों की मदद से तैयार किए गए हैं। ये निश्चित रूप से आने वाले समय में सिविल सर्विसेज मुख्य परीक्षा में आपके लिए रामबाण साबित होंगे, अचूक साबित होंगे। क्यों? क्योंकि विषयों का चयन हम बहुत सावधानी से कर रहे हैं, कौन से प्रासंगिक विषय आपके लिए हो सकते हैं। सात महत्वपूर्ण आलेख को हल करने के बाद आप पाएंगे और क्या क्या है। ऊपर जाने पर बहुत सारी चीजें इसमें आपको दिखाई देंगी। अब भारतीय राज्य व्यवस्था का द्वितीय अंक, भारतीय राज्य व्यवस्था, नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, आप किताबें पढ़ते हैं, नोट्स बनाने के चक्कर पढ़ते हैं, सीधा इसको पढ़िए। आप इसकी फोटोकॉपी भी करा सकते हैं। भारतीय राज्य व्यवस्था का दूसरा अंक है आपके सामने, आप इसको पढ़ेंगे, आपके लिए राज्य व्यवस्था को पढ़ना और समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। किताबों की जटिल भाषा के प्रयोग से बचा गया है और व्यवहारिकता को अमल में लाने का प्रयास किया गया है। बहुत कुछ इसमें, आप इसे डाउनलोड करके स्वयं देख लीजिए। ये इस तरह से डाउनलोड करने के बाद इसका कवर पेज कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा। ये इसका कवर पेज, ठीक है। आप इसे तुरंत डाउनलोड करिए, डिस्क्रिप्शन में जाके अपना अनुभव आप कमेंट करके हमें बताइएगा। नमस्कार। हाँ, हम ये भी बताना चाहेंगे कि सेवन डेज Current Affairs का अगला अंक पंद्रह तारीख को लॉन्च होगा। पंद्रह तारीख को शाम आठ बजे मैं तीसरा अंक यानी अप्रैल का तीसरा अंक लॉन्च करूंगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।